फिजिकल हेल्थ को लेकर दिल्चस्पी जिस तरह से बढ़ रही है उसे एक शेत्र से जुड़े कोचिश और ट्रेनर्स की डिमान भी बढ़ रही है जोगो टेक्नोलोजी जैसे स्टार्ट अप्स इस मांग को पुरा करने में मदद कर रहे हैं साथियों आज फिजिकल हेल्थ और वैल बिंग की चर्चा तो खूब होती है लेकिन इससे जुड़ा एक और बड़ा पहलू है मेंटल हिल्थ का मुझे जानकर बहुत खुशी हुई है कि मुंबई के इनफी हिल और यॉर दोस्त जैसे स्टार्ट अप्स मेंटल हिल्थ और वैल बिंग को इंप्रूब करने लिए काम कर रहे हैं इतना ही नहीं आज इसके लिए आर्टिफिशल इंटलिजन्स जैसी टेक्नलोजी का इस्तिमाल भी किया जा रहा है साथियों मैं यहां कुछी स्टार्ट अप्स का नाम ले सकता हूं को एक लिस्ट बहुत लंबी है मैं आप सभी से आग्रह करूंगा कि ynडिया के सपने को साकार करने के दिशा में इनोवेटीव हेल्थ केर स्टार्ट उप्स के बारे में वहूज़े जरूर लिखते रहे हैं। मैं आपके साथ फिजिकल और मेंटल हेल्थ के बारे में बात करने वाले जाने माने लोगों के अनुभाववी साजा करना चाहता हू यह पहला मैसेज सद्गुरु जग्गी वासुदेव जी कहा है, यह फिट्नेश विशेश रुप से, फिट्नेश अद द माइन, यानि मानसीख स्वास को लेकर अपने विचार साजा करेंगे. इस मन की बात में, मन के स्वास्त्य पर बात करना हमारा सावबाग्य है. Mental illnesses and how we keep our neurological system are very directly related. How alert, static-free, and disturbance-free we keep our neurological system will decide how pleasant we feel within ourselves. What we call as peace, love, joy, blissfulness, agony, depression, ecstasy, all have a chemical and neurological basis. Pharmacology is essentially trying to fix the chemical imbalance within the body by adding chemicals from outside. Mental illnesses are being managed this way. But we must realize that taking chemicals from outside in the form of medications is necessary when one is in extreme situation. Working for an internal mental health situation or working for an equanimous chemistry within ourselves, a chemistry of peacefulness, joyfulness, blissfulness, is something that has to be brought into every individual's life, into the cultural life of a society, and the nations around the world, and the entire humanity. It's very important we understand our mental health, our sanity is a fragile privilege. We must protect it. We must nurture it. For this, there are many levels of practices in the yogic system. Completely internalized processes that people can do as simple practices with which they can bring certain equanimity to their chemistry and certain calmness to their neurological system. The technologies of inner well-being is what we call as the yogic sciences. Let's make it happen. आईये अईये अब हम जानी मानी क्रिकेट खिलाडी हर्मन प्रित कौर जी को सुनते हैं. नमस्कार, मैं अपने देश वासियों को मन की बात के माद्यम से कुछ कहना चाती हूँ. माननिय परदान मंतरी श्चिरी नरेंदर मोदी जी के Fit India की पहल, मुझे अपने fitness मंतरा आप सभी के साथ शेर करने के लिए प्रोसाहित किया है. आप सभी को मेरा पहला सेजेशन यही है, वन केनट आउट रेना बैट डाइट. इसका अर्थ यह है, आप कब खाते हो और क्या खाते हो, इसके बारे में आपको बहुत साफ़दन रहना होगा. हाल ही में माननिय परधान मंतरी मोदी जी ने सभी को बाजरा खाने के लिए इंकरज किया है, जो की एम्मूनिटी बढ़ाता है और टिकाओ खेती करने में साहिता करता है और पचाने में भी आइसान है. रेगलूर एक्सराइज और साथ गंटे की पूरी नींद बॉड़ी के लिए बहुत जरूरी है और फिट रहने के लिए मदद करती है. इसके लिए बहुत discipline and consistency की जरूरत होगी. जब आपको इसका result मिलने लग जाएगा तो आप daily खुदी exercise करना स्टार्ट कर दोगे. मुझे आप सबसे बात करने और अपना fitness मंतरा शेर करने का अफसर देने के लिए माननिय परदान मंतरी जी का बहुत धन्यवाद. जबाएब देने करने करने का अफसर दोगे.